Facebook page. दोस्तों आज हम सीखेंगे Facebook Page को हमेशा के लिए डिलीट कैसे करते हैं, परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, आपको न्यू अपडेट के बारे में बताऊंगा। एक मिनट के अंदर आपका Facebook Page Delete हो जाएगा हमेशा के लिए, कहीं पर भी दिखाई नहीं देगा, सर्च में भी नहीं आएगा। बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। तो सबसे पहले आपको अपने Facebook अकाउंट को ओपन कर लेना है। जो भी अकाउंट से आपने अपना Facebook Page बनाया है उसे आपको ओपन करना है और अपनी प्रोफाइल पर आ जाना है। ठीक है, इस तरह से आपको प्रोफाइल पर आ जाना है। अब आपने अपने प्रोफाइल से यानी इस अकाउंट से मैंने जितने भी Facebook Page बनाए हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोफाइल दिखाई दे रही है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोफाइल नेम और यहाँ पर लोगो दिखाई दे रहा है Page का। इस एरो पर अगर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जितने भी मेरे यहाँ पर ये जो मेरा अकाउंट है और इस अकाउंट से जितने भी Page मैंने क्रिएट किए हैं वो सारे Page यहाँ पर दिखाई देंगे। तो जो भी Page आपको डिलीट करना है आपको उस Page को इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है, तो वहाँ पर आपका जो Page है वो ओपन हो जाएगा। ये Page यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, Page की प्रोफाइल पर आ जाना है। यहाँ पर आप आएंगे, आपको यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सेटिंग्स में आ जाना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी पेज सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी। आप देख सकते हैं एक्सेस एंड कंट्रोल। आपको Facebook Page इंफॉर्मेशन वाले सेक्शन में एक्सेस एंड कंट्रोल ये वाली सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ से दोस्तों आप अपने Facebook Page को डिलीट भी कर सकते हैं और डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डीएक्टिवेट Page, Delete Page. तो हमें Page को डिलीट करना है तो यहाँ पर डिलीट पर इसे सेट करना है और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर Facebook आपसे कुछ वजह जानेगा कि किस वजह से आप अपना Facebook Page Delete कर रहे हैं। तो इनमें से कोई भी एक आप सेट कर दीजिए, उस पर क्लिक करेंगे तो Page आगे बढ़ जाएगा। अब आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर Facebook हमें बोल रहा है कि आपका जो Facebook Page है वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो उस पर आपने जो भी पोस्ट की है, जो भी वीडियो फोटो अपलोड की है, अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी जो प्रोफाइल है या आपका जो Facebook अकाउंट है जिससे आपने अपना Page क्रिएट किया था, वो प्रोफाइल और नेम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब उसका पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना होगा। ठीक है, पासवर्ड अगर नहीं डालेंगे तो आपका जो Page है वो डिलीट नहीं होगा। अगर आपको अपने Facebook अकाउंट का पासवर्ड याद नहीं है तो कैसे पता करते हैं, इस पर मैंने पहले से वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा।
पासवर्ड यहाँ पर मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पर हमें कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से Page आएगा। फिर आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपका Page आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर आप जैसे ही डिलीट Page पर क्लिक करेंगे तो आपका जो Page है वो डिलीट हो जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप उसे तीस दिन के अंदर वापस ला सकते हैं। अगर आप मा-, अगर मान लीजिए आपको ऐसा लगता है कि मुझे Page Delete नहीं करना चाहिए था, मुझे वापस लाना है, तो आप ला सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर सिर्फ तीस दिन का समय मिलता है, ठीक है। तीस दिन के अंदर अगर आप अपनी प्रोफाइल के, आ, तीस दिन के अंदर अगर आप अपने अकाउंट में तीस दिन के अंदर अगर आप अपने तीस दिन के अंदर अगर आप अकाउंट सेटिंग में जाएंगे तो वहां से आप अपने Page को रिकवर कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते तो फिर आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहां पर आपको डिलीट Page कर देना है। इसके बाद आपका जो Page है हमेशा के लिए Facebook से डिलीट हो जाएगा, कहीं पर भी दिखाई नहीं देगा, सर्च में भी नहीं आएगा। फिलहाल मुझे अपना Page Delete नहीं करना है, इसलिए यहाँ पर मैं डिलीट Page पर क्लिक नहीं करूंगा। ये आखिरी स्टेप है, जैसे यहाँ पर डिलीट Page पर क्लिक करेंगे Page Delete हो जाएगा। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक कर दो और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।